Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK latest info. तो JKSSB क्लास फोर की बात करें, 28 फेब का जो पेपर है वो आपको सॉल्व करवाने जा रहा हूँ। पूरा का पूरा पेपर एक ही वीडियो में सॉल्व करवाऊंगा, जैसे कि कल का पेपर 27 फेब का करवाया था वैसे ही आज भी करवा रहा हूँ। आज के पेपर की बात करूँ, मैथमेटिक्स बिल्कुल मतलब ऐसा नहीं कह सकते डिफिकल्ट लेवल का है वो था, इजी से मॉडरेट लेवल तक का था। मॉडरेट से भी थोड़ा कम ही था, मतलब मॉडरेट भी नहीं कह सकते हो। हाँ, एक दो क्वेश्चन ऐसे थे जो अच्छे लेवल के थे, बाकी सारे पेपर ईजी था। और जैसे कल क्वेश्चन थे, कुछ क्वेश्चन वैसे भी रिपीट हुए थे, थोड़ा सा डाटा चेंज हुआ था। अगर reasoning की बात करें, reasoning भी इजी लेवल की थी। इंग्लिश तो कल से बहुत ईजी लेवल की थी, यहाँ पे इंग्लिश की बात करें। और जनरल अवेयरनेस की बात करें, 8 से 10 क्वेश्चन तो ऐसे थे जो बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन थे, और बाकी जो 20-22 नंबर की बात, 30 नंबर तक की बात करें, वो पेपर मॉडरेट से हाई लेवल तक का था। बस ये है। बाकी आज के पेपर जो ओवरऑल देखा जाए वो बहुत ईजी था। ईजी इसलिए भी बन गया था क्योंकि अगर हम जनरल अवेयरनेस के डिफिकल्ट क्वेश्चन की बात करें, उसका आइडिया बच्चों को लग गया था कि current affairs में जो स्पोर्ट्स से कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, वो बच्चों को आइडिया लग गया था किस तरह का पैटर्न सेट हो रहा है, वो तकरीबन आइडिया लग ही गया था, तो उसको भी इतना डिफिकल्ट हम नहीं कह सकते हैं। जो भी है जिनका पेपर 1 मार्च को है <clears throat> वो ध्यान रखना, जितने क्वेश्चंस भी आपके सामने रिपीट भी हो रहे हैं, अगर आप 27 वाली वीडियो भी देख लोगे, 28 फरवरी के सॉल्व पेपर की वीडियो भी देख लोगे, तो भी कई सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो एग्जाम में आराम से अटैम्प्ट कर सकते हो। तो आपके लिए एक बेटर अपॉर्चुनिटी है, वीडियोज़ को अच्छे से एनालाइज करो, क्वेश्चन को समझो, स्टार्ट करना। हमेशा की तरह आज भी हम पहले reasoning से स्टार्ट करेंगे। और मैं ये वीडियो वाइट बोर्ड में क्यों नहीं बना रहा हूँ, क्योंकि वाइट बोर्ड में अगर बनाता ना तो पहले उस वीडियो को बनाने में 1 से 2 घंटे लग जाने थे, फिर उसके बाद उसको एडिटिंग करनी थी, जो 100 क्वेश्चन थे उसके हर एक क्वेश्चन की फ़ोटो को क्रॉप करना था प्रॉपर वे में, फिर क्वेश्चन के सामने सेट वगैरह करना था। आराम से 3 4 5 घंटे की सारी गेम थी ये वाली, और आपको बस वीडियो कल के रात को 11 बजे पहुँचनी थी। उस टाइम को बचाने के लिए मैं यहाँ पर वीडियो स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके बना रहा हूँ, थोड़ा सा कॉपरेट करते रहना। फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे reasoning के फर्स्ट क्वेश्चन की कहा गया है P प्लस क्यू का मतलब क्या है। अगर हम P प्लस क्यू का मतलब की बात करें, कहा गया सब कुछ कहा गया, हमें फोकस किस पे करना है, इस लाइन पे फोकस करना है। और पूछा गया how is C related to A's father, आपको ये बताना था। पहले हम ए क्रॉस क्यू की बात करें, इसका मतलब क्या है, क्रॉस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, मिल रहा है क्रॉस यहाँ पे देखने को मतलब। तो ए क्रॉस क्यू की बात करें, पी क्रॉस क्यू की बात करें, P is a brother of Q, यानी कि जो पहले वाला है वो दूसरे का भाई है, यानी कि जो पहले वाला है वो कौन है, वो दूसरे का भाई है, हमने बना दिया। क्यू डिवाइड बाई बी की बात करें, डिवाइड कहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको, यहाँ पर डिवाइड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। पी डिवाइड बाई क्यू का मतलब क्या है, P is the son of Q, पहले वाला दूसरे का बेटा है, यानी कि पहले वाला दूसरे का बेटा है, क्यू बेटा है किसका बेटा है, क्यू बेटा है बी का। बी डिवाइड बाई एस आ गया है, डिवाइड तो हमने भी देखा, पहले वाला जो है वो दूसरे का बेटा है, ये तो हमने क्लियर कर लिया। पी, ठीक है, B is the son of S हमने बना दिया। और एस प्लस सी का मतलब क्या हो जाएगा, प्लस यहाँ पे देखने को मिल रहा है, P is the wife of Q, जो पहले वाली है वो वाइफ है किसकी, दूसरे की वाइफ है, यानी कि सी यहाँ पे इसका हस्बैंड हो जाएगा। ये हमने डायग्राम बना दी। हाउ इज सी, जो सी है ये कैसे जुड़ा हुआ ए के फादर से, ए का फादर ये हो गया ना, तो सी का क्या रिश्ता है इसके साथ, सी जो इसका फादर है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
टाउन ए जो है वो वेस्ट में है टाउन बी के। अब हमें डायरेक्शंस के बारे में पता है, ये नॉर्थ साइड होती है, साउथ साइड होती है, ये ईस्ट साइड है, ये वेस्ट साइड है। टाउन अगर हम बी ए की बात करें, टाउन ए कहाँ पर है, बी के वेस्ट में है। अगर बी यहाँ पर है, इसका वेस्ट साइड कौन सा हो जाएगा, इस तरफ वाला, तो टाउन ए जो है वो बी के वेस्ट साइड में है। टाउन सी की बात करें, वो नॉर्थ में मतलब ऊपर की तरफ है। टाउन सी जो है वो ए के नॉर्थ में है, हमने ऐसे बना दिया। उसके बाद क्या है, town E is towards the west of C. Town E कहाँ पर है, सी के वेस्ट साइड में है। सी के वेस्ट साइड में कौन सा है, टाउन ई। आपसे क्या पूछा है, टाउन ई जो है वो बी के रिस्पेक्ट पे कहाँ पर है, बी के रिस्पेक्ट पे, बी के रिस्पेक्ट पे टाउन ई कहाँ पर है, बीच में है ना। ये नॉर्थ साइड है, ये वेस्ट साइड, इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा, north west, option number B correct हो जाएगा। आगे चलते हैं, एक सर्टन कोडिंग लैंग्वेज है, उसमें कोडिंग इस तरह से की गई है, आपको सिंपल यहाँ पे बताना था कि एल ए की कोडिंग क्या हो जाएगी। अब यहाँ पर कैसे कर सकते थे, एल ए आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यहाँ पे देखने को मिल रहा है, कोई भी ऑप्शन आप उठा लो, यहाँ पे आपका काम बन जाएगा। अगर हम इसकी और इसकी बात करें, कॉमन क्या देखने को मिल रहा है यहाँ पे, आर ए कॉमन देखने को मिल रहा है, तो कोडिंग भी कॉमन होगी। कोडिंग कौन सी कॉमन है, ये वाली कोडिंग कॉमन है, इसको हम हटा देते हैं, ये हम हटा देते हैं। अब इसकी और इसकी बात करें, यहाँ पे कॉमन क्या देखने को मिल रहा है, एम ए भी है, एल ए भी है, एम ए भी है, एल ए भी है। उससे पहले हम एक काम करते हैं, हम इसको और इसको देखते हैं। यहाँ पर इसमें कॉमन क्या है, एच ए यहाँ पर भी है, एच ए यहाँ पर भी है, तो इन दोनों में कॉमन देखने को क्या मिल रहा है आपको, यहाँ पे एंड कॉमन देखने को मिल रहा है, एंड तो यहाँ से भी हट गया। अब बचा क्या आपके पास यहाँ पे M A L A, M A L A. M A L A की कोडिंग जो है परसेंट और हैश, इसमें से कुछ भी हो सकती है। आपसे पूछा ना एल ए की कोडिंग क्या होगी, तो एल ए आपके पास परसेंट भी हो सकता है, हैश भी हो सकता है। ऑप्शन में देखिए परसेंट तो है ही नहीं है, बचा हैश, तो एल ए की कोडिंग हैश हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इस क्वेश्चन की बात करें, एक फिगर जो डिफरेंट है, आपको बताना था कौन सी फिगर डिफरेंट है, वो आपको यहाँ पे पहचानना था। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पे तीन डॉट, तीन डॉट, तीन डॉट, यहाँ पे ज़्यादा डॉट है ना, ऑप्शन नंबर सी जो फिगर है वो अलग है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की बात करते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा आप भी हेल्प करना, यहाँ पे इस क्वेश्चन में देखा जाए तो यहाँ पर देखो नाइन डॉट्स हैं, सिक्स डॉट हैं, थ्री डॉट हैं, मतलब पहले नाइन डॉट थी, फिर सिक्स डॉट हो गई, फिर थ्री, तीन दिन का गैप चल रहा है ना, आगे कितनी होनी चाहिए थी, कोई भी डॉट नहीं होनी चाहिए थी। और दूसरी बात क्या है, पहले ट्रायंगल ऐसे था, दूसरा ऐसे हो गया, तीसरा ऐसे था, नेक्स्ट वन कैसा होना चाहिए था, ऐसे वाला होना चाहिए था, और डॉट यहाँ पे कोई भी नहीं, ऐसे कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर डी वाले में, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की बात करते हैं। यहाँ पर कहा गया X starts walking from the place A, he walks four kilometre east and reaches B. इसको ट्रिक की हेल्प से भी कर सकते थे और बेसिक मेथड से भी कर सकते थे। बेसिक मेथड से करवाऊँ या ट्रिक की हेल्प से करवाऊँ, क्या कहा गया है, four kilometre east, four kilometre east, फिर वो राइट साइड टर्न करता है। अगर डायरेक्शन के बजाय नॉर्थ साइड, साउथ साइड, ये वेस्ट साइड, ये ईस्ट साइड, ठीक है, ऐसे east side, right side turn करता है ना, टर्न्स राइट, यहाँ जाने को ईस्ट को राइट साइड टर्न किया, साउथ साइड में आ जाएगा वो। और कितना ट्रैवल करता है, तीन किलोमीटर ट्रैवल करता है। जब डायरेक्शन अलग हो जाएंगे, हम कैसे करते थे, हम अंडर रूट में फोर का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन करते थे, इसको सॉल्व करेंगे ट्वेंटी फाइव और आंसर फाइव आ जाएगा। हम इस तरीके से क्या करते थे, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, आराम से कर सकते हो। जनरल मेथड से करेंगे, एक्स क्या करता है, किसी ए पॉइंट से चलना स्टार्ट करता है, वो ए पॉइंट है, चार किलोमीटर ईस्ट की तरफ जाएगा, इस तरफ आएगा और बी पॉइंट में पहुंच जाता है। ये हमने बना दिया चार। उसके बाद क्या होता है, राइट साइड टर्न लेता है, मतलब क्लॉकवाइज जाएगा, नीचे की तरफ आएगा, कितना आता है, तीन किलोमीटर आता है और कहाँ पहुँच जाता है, सी पॉइंट में पहुँच जाता है। बताओ शॉर्टर डिस्टेंस ए और सी के बीच का डिस्टेंस क्या है, ये आपको निकालना था, वही है, ये आपको दिया हुआ है। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल टू बेस का square plus perpendicular square, solve करना था, प्लस फाइव आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की बात करते हैं। यहाँ पे देखो दो मेथड, एक फॉर्मूला मेथड यूज़ कर सकते हो इंटरसेक्शन यूनियन वाला, दूसरा मेथड क्या है वो बिल्कुल बेसिक सा है, एलिमिनेशन मेथड वाला, ऑप्शन से कर सकते हो। यहाँ पे वन एटी स्टूडेंट्स की क्लास है, नाइन्टी स्टूडेंट्स जो बंगाली बोलते हैं, फोर्टी मराठी बोलते हैं, फिफ्टी ऐसे हैं जो इनमें से कोई भी लैंग्वेज नहीं बोलते हैं। बताओ कितने स्टूडेंट जो दोनों लैंग्वेजेस बोलते हैं। आपको कहा था मैंने लास्ट टाइम भी कहा था, कल की वीडियो में बताया था, ऐसे क्वेश्चन को एलिमिनेशन के मेथड से कर सकते हो। वन एटी स्टूडेंट्स की क्लास में नाइन्टी जो है बंगाली बोलते हैं, फोर्टी सेवेंटी मराठी बोलते हैं। अगर हम मान के चलते हैं कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए उठा लेते हैं, कितने स्टूडेंट्स जो हैं दोनों के दोनों लैंग्वेजेस बोलते हैं। मैं मानता हूँ कि तीस स्टूडेंट ऐसे हैं जो दोनों के दोनों लैंग्वेजेस बोलते हैं। जो सिर्फ बंगाली बोलते होंगे वो कितने हो जाएंगे, नाइन्टी में से थर्टी माइनस करूंगा, यानी कि सिक्सटी ऐसे होंगे जो सिर्फ बंगाली बोलते होंगे। वैसे सिर्फ मराठी वालों की बात करूं, सेवेंटी माइनस थर्टी कर लूँगा तो फोर्टी आंसर हो जाएगा। फोर्टी ऐसे होंगे जो सिर्फ मराठी बोलते होंगे। और जो दोनों लैंग्वेज बोलते हैं वो कितने हैं, वो हमने खुद एज्यूम किए, वो थर्टी हमारे पास ऐसे हैं जो दोनों के दोनों लैंग्वेजेस बोलते हैं। टोटल वन एटी स्टूडेंट्स थे, उसमें से अगर हम बात करें, यहाँ पे पूछा था ना कि ए, ये सिर्फ वो हैं जो बंगाली बोलते हैं, ये सिर्फ वो हैं जो मराठी बोलते हैं, ये वो वाले हैं जो दोनों में से दोनों लैंग्वेज बोलते हैं, यानी कि sixty plus forty, hundred plus thirty, one thirty, one thirty ऐसा हो गया जो दोनों में से कोई ना कोई लैंग्वेज तो बोलते ही हैं। जो दोनों में से कोई भी लैंग्वेज नहीं बोलते होंगे वो कितने हो जाएंगे, वन एट्टी टोटल में से थे, वन थर्टी माइनस कर देंगे फिफ्टी आ जाएगा, फिफ्टी ऐसे होंगे जो कोई भी लैंग्वेज नहीं बोलते थे। तो ऑप्शन के में समझ आ गया, ये जो यहाँ पे दिया था ना fifty student don't speak any other languages, तो फिफ्टी आंसर आ रहा है, इसका मतलब जो एजम्पशन थी वो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। बाकी ए यूनियन बी या इंटरसेक्शन जो फॉर्मूला था ए प्लस बी वाला करके उसकी हेल्प से भी आप कर सकते हो। इस क्वेश्चन की बात करें टर्म में नेक्स्ट सीरीज, इस सीरीज में नेक्स्ट टर्म कौन सी आएगी, ट्वेंटी वन को सामने दिख रहा है थ्री से मल्टीप्लाई करोगे सिक्सटी थ्री आ जाएगा, सिक्सटी थ्री को आगे फोर से मल्टीप्लाई करोगे टू फिफ्टी टू आ जाएगा, टू फिफ्टी टू को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे, आगे इस टर्म को सिक्स से मल्टीप्लाई करना था, तो आंसर आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पे देखो सिक्स को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे सिक्स, सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे थर्टी सिक्स, थ्री कैरी चल जाएगा, लास्ट में सिक्स जीरो कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, वही करेक्ट हो जाएगा। बाकी आप कैलकुलेशन भी कर सकते थे यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की बात करते हैं, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, कल भी आया हुआ था। Nine seven one two five four की कोडिंग पूछी गई है। नाइन की कोडिंग क्या है, आर, नाइन की कोडिंग आर दिए, पहले आर आना चाहिए था।
सेवन की कोडिंग क्या है, सेवन की कोडिंग एम है, फिर एम आना चाहिए था। लास्ट में एंड की तरफ बढ़ते हैं, एंड में फोर है, फोर की कोडिंग क्या हो जाएगी, फोर की कोडिंग परसेंट है, लास्ट में परसेंट आना चाहिए था। उससे पहले आते हैं फाइव है, फाइव की कोडिंग क्या है, पी है, तो परसेंट से पहले पी आना चाहिए था। स्टार्टिंग में आर एम और एंड में पी परसेंट, स्टार्टिंग में आर एम, इसमें पी परसेंट है नहीं, आर एम पी परसेंट है और कोई है ही नहीं, इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, सेलेक्ट द अल्टरनेटिव। देखो ट्राई का मतलब टेन होता है ना, तो यहाँ पे थ्री का मतलब सॉरी थ्री का मतलब ट्राई होता है, तो टेन का मतलब क्या हो जाएगा, फेमटो डेका नैनो क्वाड क्या हो जाएगा, तो डेका हो जाएगा ना। जैसे ट्राई को तीन बोलते हैं, डेका को टेन बोलते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। थर्टी वन की बात करते हैं, आपके सामने फिगर आपको बताना था कि आर्टिस्ट ऐसे जो कि डॉक्टर्स भी हैं डांसर भी हैं, जो कि डॉक्टर भी, एक सेकंड इसको नीचे कर लेता हूँ, जो कि डॉक्टर भी होंगे, इसको थोड़ा और जूम आउट कर लेता हूँ, ठीक है, ऐसे करके आपको बताना था जो डॉक्टर भी होंगे और डांसर भी होंगे बट साइंटिस्ट नहीं होने चाहिए। मतलब इस रेक्टेंगल में भी आने चाहिए, सर्कल में भी आने चाहिए, इन दोनों जगह आने चाहिए, बट वो इस ट्रायंगल में नहीं आने चाहिए। ऐसा क्या है जो रेक्टेंगल और स्क्वायर में आ रहा है, वो हमारे पास जी भी है, सी भी है, एच भी है, ये वो हैं जो सर्कल में भी आ रहे हैं और रेक्टेंगल के बीच में भी आ रहे हैं, बट वो साइंटिस्ट नहीं होने चाहिए ना। साइंटिस्ट कौन से हैं जो इस ट्रायंगल के बीच में आ रहे हैं, यानी कि एच को हमें हटाना पड़ेगा, तो यहाँ पे जी और सी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो थर्टी वन हो गया, थर्टी टू की बात करते हैं। एक कोडिंग लैंग्वेज उसमें ट्रेन की कोडिंग क्या की गई है, ट्रेन की कोडिंग जो है T R A I N, train की कोडिंग कैसे करी गई है, पी टी सी के जे, इस तरह से कोडिंग करी गई है। आपको बताना है how is platform coded in the same code. अगर हम प्लेटफॉर्म की बात करें उसकी कोडिंग क्या होगी, इस तरह से पूछा गया। देखो ट्वेंटी नंबर पे आता है, एटीन नंबर पे आता है, ये लास्ट में क्या था आपके पास एन था, फोर्टीन नंबर पे आता है, ये सिक्सटीन नंबर पे आता है, ये ट्वेंटी नंबर पे आता है, ये सी थर्ड नंबर पे आता है। क्लियर हो रहा है? मतलब पहले क्या हुआ माइनस फोर किया हुआ है, plus two plus two plus two और लास्ट में माइनस फोर किया हुआ है। फर्स्ट टर्म में माइनस फोर है, लास्ट टर्म में माइनस फोर है, बाकी हर जगह प्लस करा हुआ है। क्लियर हो गया। वैसे आपको यहाँ पर भी करना था प्लेटफॉर्म की कोडिंग कैसे की जाएगी, how is platform coded in the same language, इस प्लेटफॉर्म की कोडिंग कैसे होगी। नीचे वाले रिस्पेक्ट में बात करें, इसके रिस्पेक्ट में बात करूँ प्लस फोर किया हुआ है, प्लस फोर किया हुआ है, हर जगह माइनस टू किया हुआ है। तो यहाँ पे वैसे अगर हम प्लेटफॉर्म की बात करेंगे, लास्ट स्टार्टिंग में पी लास्ट में एम, प्लस फोर करना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। तो पी सिक्सटीन नंबर पे आता है, प्लस फोर करेंगे ट्वेंटी आ जाएगा। एम हमारे पास यहाँ पे एम की बात करें यहाँ पे थर्टीन, सॉरी सॉरी एक सेकंड, पी यहाँ पर, हाँ ठीक है, यहाँ पर वही है माइनस फोर वाला कंसेप्ट करना पड़ेगा, सॉरी। पी जो है ट्वेंटी सिक्सटीन नंबर पे आता है, अगर पे माइनस फोर करेंगे ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व नंबर पे एल आता है। अगर हम एम की बात करें प्लेटफॉर्म में एम थर्टी नंबर पे आता है, माइनस फोर करेंगे तो माइनस फोर करके नाइन आता है, नाइन्थ नंबर पे हमारे पास आई आता है। स्टार्टिंग में एल लास्ट में आई, ऑप्शन नंबर ए में देखने को मिल रहा है। सिंपल लैंग्वेज में कहा जाए पैटर्न क्या फॉलो हो रहा था, स्टार्टिंग में क्या था माइनस फोर, लास्ट में भी क्या था माइनस फोर, बाकी सब जगह पे टू कंसेप्ट यहाँ पे चल रहा था, वही कंसेप्ट आपको यहाँ पर भी लगाना था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं।
One by four, one by eight, one by sixteen, one by sixty four, यहाँ पे ये वाला कंसेप्ट चल रहा था। यहाँ पर आपको बताना था कि नेक्स्ट नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा। देखो वन बाई फोर है, इसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई करो वन बाई एट आ जाएगा। वन बाई एट है, इसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई करो वन बाई सिक्सटीन आ जाएगा। इस तरह की पूरी सीक्वेंस चल रही थी, इसको आगे फॉलो करना था, आपका आराम से आंसर आ जाना था। समझ गए? वन बाई सिक्सटीन है, वन बाई सिक्सटीन को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करोगे one by thirty two answer आ जाएगा। इस क्वेश्चन की बात करें, सेंचुरी का मतलब हंड्रेड है तो मिलेनियम का मतलब क्या होता है वन थाउजेंड ना। आगे चलते हैं, Sheetal is the sister of Babita's daughter's brother, how is Babita related to Sheetal. Sheetal कौन है, किसकी सिस्टर है? एक बबीता है, बबीता की बात करें उसका डॉटर है, बबीता है कोई, उसकी लड़की है, बबीता's डॉटर ब्रदर, बबीता का डॉटर का ब्रदर कौन हो गया, वो ये हो गया। शीतल कौन है, इसकी सिस्टर है, इसकी सिस्टर कौन है, वो शीतल है, ये आपको बता दिया। तो बताओ बबीता जो है वो कैसे रिलेटेड है शीतल से, तो उसकी मदर हुई ना, ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा। इन सभी की ये माँ है। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, यहाँ पर एक सेकंड रुक जाओ। Naveen father only daughter son is Arnav. Naveen के फादर की बात करें, नवीन के फादर का जो अकेले लड़का, ये क्वेश्चन कल की तरह रिपीट यहाँ पर किया हुआ है। नवीन के फादर की बात करें, नवीन फादर, नवीन का एक सेकंड सॉरी, नवीन के फादर की बात करें, नवीन के फादर की बात करें, उनके ओनली डॉटर, नवीन के फादर की अकेली लड़की कौन हो जाएगी, इसकी बहन हो जाएगी। Naveen's father's only daughter's son, इसका जो अकेला लड़का है वो कौन है, वो अर्नव है, ये बताया वो आपको, ठीक है। नवीन के फादर के अकेले लड़की का जो लड़का है वो कौन है, वो अर्नव है। तो बताओ अर्नव जो नवीन से कैसे जुड़ा हुआ है, तो अर्नव जो है वो नवीन का क्या हो जाएगा, देखो इसकी बहन का बेटा है तो अर्नव इसका क्या हो जाएगा, नेफ्यू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं यहाँ पर, how is Naveen, how is Arnav related Naveen, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मिसिंग टर्म की बात करें, यहाँ पे कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है, ये एक बार कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बता देना। जहाँ तक ये क्लियर हो रहा है, यहाँ पे five by two three by two series चल रही थी, इसको मैंने अच्छे से क्लियर नहीं किया, यहाँ पे आप एक बार कमेंट करके बता देना। Which of the following will complete the analogy, analogy कौन कंप्लीट करेगा यहाँ पे, इसका करेक्ट आंसर क्या हो सकता है। यहाँ पर अगर हम देखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर देखो क्या था, आपकी फिगर ये वाली थी ना, सर्कल को मतलब मिरर इमेज बनाई है, जो सर्कल यहाँ पे था उसको दूसरी तरफ ले गया है, रेक्टेंगल यहाँ पे था इसको लेफ्ट राइट राइट लेफ्ट का कॉम्बिनेशन यहाँ पे यूज़ किया हुआ है, और जो सर्कल इसके अंदर जो फिगर थी ना, बाहर फिगर थी, उसको दूसरी फिगर के अंदर ले गया है। वैसे पैटर्न यहाँ पे भी फॉलो हो रहा था। यहाँ पे देखो, यहाँ पे वाटर इमेज का कंसेप्ट यूज होना था, जो ऊपर की टर्म है वो नीचे आ जाएगी, नीचे की टर्म ऊपर चले जाएगी, मतलब ये बॉक्स नीचे आ जाएगा, ये बॉक्स ऊपर की तरफ आ जाएगा, ऐसा कहाँ पे देखने को मिल रहा है। और जो ट्रायंगल के अंदर ये आपको दिख रहा है ये पोर्शन, ये पोर्शन बाहर आ जाएगा, और ऐसा बिल्कुल एग्जैक्ट जो है ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर क्या है, सर्कल जो है इन दोनों फिगर्स के बीच में है, सर्कल इन दोनों फिगर्स के बीच में है, सर्कल जो है इन दोनों फिगर्स के बीच में, सिर्फ यहाँ पर ऐसा नहीं है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
अच्छा थर्टी नाइन क्वेश्चन नहीं करवाया था, थर्टी एट का, थर्टी एट के बाद हम डायरेक्टली यहाँ पे थर्टी नाइन पे, फोर्टी पे चले गए। थर्टी नाइन क्वेश्चन की बात करें, मीना जो है वो two point six kilometre south में जाती है, टू पॉइंट सिक्स किलोमीटर साउथ में जाती है। उसके बाद क्या कहा हुआ है, she turn to her right, अपने राइट साइड में टर्न करती है। ये नॉर्थ साइड हो गया, साउथ साइड हो गया, east side, west side. South में आने के बाद वो क्या करती है, अपने राइट साइड में टर्न करती है, मतलब वेस्ट साइड में जाती है। 19.5 मैं यहाँ पे ऐसे फिर से लिख देता हूँ, 26.6 साउथ आ गया, यहाँ पे डायरेक्शन बताता हूँ, north side, south side, east side, west side, ठीक है, ये क्लियर हो गया। क्या कहा गया है, 26.6 साउथ में जाती है, फिर अपने राइट साइड टर्न करती है, साउथ को राइट साइड टर्न करती है, वेस्ट साइड में चल जाएगी। 19.5 कहाँ पे जाती है वो, वेस्ट साइड में जाती है। Next she moves 23.4 metre to her left, 23.4 metre जाती है बट लेफ्ट साइड में, मतलब दोबारा से साउथ साइड में आ जाएगी। उसके बाद क्या कहा गया, 8.5 जाती है, दोबारा से कहाँ पे जाती है, दोबारा से लेफ्ट साइड में, मतलब ईस्ट साइड में आ जाएगी। अब इसको सॉल्व करना था, ये तो ऐड हो जाएंगे ना, साउथ साउथ छब्बीस बीस बीस चालीस फोर्टी नाइन, ये फिफ्टी आपके पास आ जाएगा, फिफ्टी साउथ आ जाएगा आपके पास। और अगर हम ईस्ट वेस्ट की बात करें, ये एट पॉइंट नाइन था आपके पास, एट पॉइंट फाइव था आपके पास, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे ना, तो ये कितना बच जाएगा, इलेवन बच जाएगा आपके पास, ठीक है, इलेवन आपके पास बच जाएगा, इलेवन आपके पास क्या बच जाएगा, इलेवन आपके पास वेस्ट बच जाएगा। डायरेक्शन तो दी नहीं थी, आपको सिंपली सॉल्व करना था। इसको कैसे सॉल्व कर सकते हो आप, यहाँ पर जाके साउथ और वेस्ट दिया हुआ है, इसका मतलब यहाँ पे क्या कर सकते हो, इनका स्क्वायर करना पड़ेगा आपको अंडर रूट में, फिफ्टी का स्क्वायर प्लस इलेवन का स्क्वायर, मैंने कोई मिस्टेक तो नहीं करी यहाँ पर, फिफ्टी का स्क्वायर प्लस इलेवन का स्क्वायर, फिफ्टी का स्क्वायर करोगे कितना आ जाएगा, two five zero zero plus eleven का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन आ जाएगा। तो पच्चीस सौ में अगर हम बात करें, पच्चीस सौ की बात करें, पच्चीस सौ में आपको एक सौ इक्कीस ऐड करना था, इस तरह से करना छब्बीस सौ करके कुछ आंसर आ रहा था, छब्बीस सौ करके कुछ आंसर आ रहा था अंडर रूट में। आपको पता है इसके आसपास क्या पच्चीस सौ है, पच्चीस सौ किसका स्क्वायर होता है, फिफ्टी का स्क्वायर होता है ना, यानी कि फिफ्टी वन पॉइंट कुछ होगा, फिफ्टी के करीब करीब टर्म कौन से आपको देखने को मिल रही है, फिफ्टी वन वाली मिल रही है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इस तरह से कर सकते थे, पूरा पूरा स्क्वायर रूट निकालने की यहाँ पे जरूरत नहीं थी। अब ये हो गया आपका सॉरी reasoning वाले सेक्शन। अब हम चलते हैं इंग्लिश वाले सेक्शन की तरफ, यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ पे किस तरह से किया गया है। ग्रामोफोन के बारे में बताया गया, कॉमन वगैरह है, इनके क्वेश्चंस की बात करें, पहला है कि music lovers felt that the gramophone is a boon because they could. अब यहाँ पे इस पैसेज को मैंने पढ़ के सॉल्व कर दिया, पूरा पैसेज आपको नहीं समझ आ सकता, यहाँ पे ऑप्शन बताता हूँ, ऑप्शन वेरीफाई कर लेना। क्यों उनको कहते हैं कि ग्रामोफोन एक बून है, क्योंकि because they could listen to good music, क्योंकि वो म्यूजिक को अच्छे से सुन सकते हैं। ये यहीं पे सब सभी के सभी आंसर जो है ना वो यहीं पर दिए गए हैं। कल का पैसेज मैंने देखा नहीं था, बट आज का पैसेज मैंने देखा, इसलिए मैं कह रहा हूँ बड़ा बड़ा ईजी पैसेज था। It is a great boon to music lovers who have little opportunity of hearing good music, इसलिए कहा मैंने ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ग्रामोफोन एक वंडरफुल इन्वेंशन है। क्यों वंडरफुल इन्वेंशन है? क्योंकि it catches a fleeting thing such as a sound, इस तरह का ऑप्शन नंबर से करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेन यूज ग्रामोफोन का क्या है, इसका गिव्स प्लेजर, पूरा पैराग्राफ में same to same wordings use करेगी, किसी भी तरह का डिफिकल्टी नहीं है, पैसेज पढ़ना अपने आप पता लग जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं यहाँ पर और हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे मैं आपका आंसर देख रहा हूँ यहाँ पे इसका आपको बताने की कोशिश करूँ यहाँ पे, हाँ ये है, its main use is to give pleasure लिखा हुआ है ना, यहीं से आपको बताया कि गिव प्लेजर करना, इसका प्लेजर देना, इसका मेन जो यूज़ वगैरह वो है। It is useful for students, useful क्यों स्टूडेंट्स के लिए इसका आंसर था repeat the song till they master it. ये लास्ट वाले कहीं पे एंड वाले पैराग्राफ में मेंशन करा गया, वहाँ से आपका आंसर आया था। ग्रामोफोन हम क्या लिसन कर सकते हैं, voices of great singer and finest orchestras, ये भी इस पूरे पैराग्राफ में दियो, वहीं से आपको उठा के आंसर बता रहा हूँ। आगे चलते हैं, fill in the blanks with correct option. He he dash confident even when he face severe problems, when he faces severe problems, वो कॉन्फिडेंट रहता है ना, तो ही वर रिमेनिंग तो आ नहीं सकता, हैव बीन रिमेन्ड आ नहीं सकता, ही रिमेन्स आ जाएगा। ही शी इट किसी का नाम वो एस ई एस लगता है तो ही रिमेन्स यहाँ पर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, ही रिमेन्स, हाँ रिमेन्स आ जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। The stream had had cut a rift in the rock, stream जो है उसने रिफ्ट कट कर दिया रॉक में, रिफ्ट का मतलब होता है क्रैक वगैरह, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। सिनोनिम बताना था। करेक्ट स्पेलिंग क्या है, a river can change its course, option number D correct हो जाएगा। आगे चलते हैं यहाँ पर fill in the blanks, dash energy generated by dash windmill drives the all the drainage pumps, इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, the energy generated by a windmill, एक विंडमिल की बात कर रहे थे ना, अब ऑब्वियस ही बात है, यहाँ पर देखो एन विंडमिल तो आ नहीं सकता, यहाँ पे no article windmill, no article windmill, यहाँ पे आएगा क्या, आ विंडमिल तो आएगा, एक विंडमिल है। और द एनर्जी जनरेटेड बाय, जो एनर्जी किसके द्वारा जनरेट की जा रही है, विंडमिल के द्वारा की जा रही है ना, तो कौन सी एनर्जी, द एनर्जी यहाँ पर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे द और ए, ऑप्शन नंबर बी भी देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की बात करें, he dash his left hand so type with one hand, उसने अपने हाथ को लेफ्ट हैंड को क्या कर दिया था ताकि उसको राइट हैंड की हेल्प से टाइप करना पड़ रहा था, वन हैंड की टाइप से टर्न करना पड़ रहा था। ही इंजर्स तो हो नहीं सकता, टाइप्ड है वो ना, पास्ट की बात करें, ही हैव तो लगता नहीं, ही के साथ हैज़ लगना था, ही इंजर भी नहीं हो सकता, ही हैड इंजर्ड आ जाएगा, तभी पास्ट में जा रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन की बात करते हैं, even after dash years everything has remained dash same, even after dash years, even after many years everything has remained the same, और कोई ऑप्शन तो सूट ही नहीं कर रहा, इवन आफ्टर द ईयर्स हो नहीं सकता, even after several years everything has remained much same भी नहीं हो सकता, even after much years everything has remained all same ये भी नहीं हो सकता, तो ऑप्शन नंबर ए के सही बचा, even after many years everything has remained the same, option number D correct हो जाएगा। सिनोनिम था ब्रिलियंट का सिनोनिम क्या हो जाएगा सेंटेंस के अकॉर्डिंग, वो ब्राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। मिमिक का यहाँ पे आपको बताना था एंटोनिम क्या हो जाएगा, मिमिक मतलब कॉपी वगैरह करना ना, एक तरह से यहाँ पे सेंटेंस के अकॉर्डिंग देखा जाए तो प्रेज यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, all the best bargains were snapped, अब जितने भी बेस्ट बार्गेन्स थे वो स्नैप करे गए, विद इन आवर्स स्नैप करे गए, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं यहाँ पे, this book contains a series of elementary exercise यहाँ पर आ जाएगा। ही लैक्ड द कॉन्फिडेंस की स्पेलिंग बताते हैं, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। The couple fled from home in the night, अब फ्लेड का मतलब क्या, भाग जाना, तो यहाँ पे इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, एंटोनिम मतलब अपोजिट अराइव्ड आ जाएगा। डिक्लेरेटिव सेंटेंस क्या, डिक्लेयर जो कुछ डिक्लेयर करते हैं, The sun rises in the east declare करा गया, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर कहा गया करेक्ट ऑप्शन फिल करना है, dash the people you invited are coming, all the people you invited are coming, any the people आ नहीं सकता, ईच द पीपल आ नहीं सकता, दिस द पीपल आ नहीं सकता, बच गया all, all the people you invited are coming. देखो इंग्लिश कितनी ईजी आज पूछे गए थे आप, आपसे एग्जाम में। आगे चलते हैं, the children were scared when the train was passing through a tunnel. आपको कहा था जब भी कोई चीज़ पास कर रही होती है, क्रॉस आ रही होती है, एक एंड से निकल दूसरे एंड से निकल, तो वहाँ पे थ्रू आता है, थ्रू द टनल आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। सब कुछ आपको करवाया हुआ है, बस ये इस इंग्लिश के सेक्शन की बात करें, डिक्लेरेटिव सेंटेंस क्या होता है वो आपको नहीं करवाया था, बाकी सारा पोर्शन करवाया हुआ है। जनरल अवेयरनेस की बात करें, हु, एक second, who won the, who among the following players won the French Open tennis men single title 2019। 2019 का क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया, यहाँ पे करेक्ट आंसर को राफेल नडाल, यहाँ पर option number A C correct हो जाएगा। जब भी जो भी आपको स्पोर्ट्स का पोर्शन आ रहा है ना, वो इंटरनेशनल लेवल का आ रहा है, ये वैसा पेपर नहीं जैसे JKSSB क्लास 4 के लिए सेट होना चाहिए था, थोड़ा डिफिकल्ट पेपर सेट किया होता इस तरह के पैटर्न से, तो बिल्कुल भी पेपर नहीं सेट होना चाहिए था। <clears throat> आगे चलते हैं, who among the following was the chief guest for the 2020 Republic Day celebration. 2020 की सेलिब्रेशन के लिए चीफ गेस्ट कौन थे यहाँ पे आपसे वो पूछा गया है। तो ब्राज़ील के प्रेसिडेंट थे ना, तो इनमें से ब्राज़ील के प्रेसिडेंट कौन है, ऑप्शन से पता चलता है, ये तो हो नहीं सकते, ये हो नहीं सकते, ये हो नहीं सकते, ये ऑप्शन नंबर डी बच जाएगा, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग फीमेल पॉपुलेशन कौन से यूटी में जाता है, यहाँ पे यूटी पूछा, स्टेट नहीं पूछा, देखो क्वेश्चन कैसे घुमा दे, यहाँ पे यूटी में पूछो तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पुडुचेरी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। Which among the following was award, इनमें से किसे जो पद्म विभूषण 2020 का दिया गया था, स्पोर्ट्स की कैटेगरी में यहाँ पे पूछा गया है, Mary Kom option number D correct हो जाएगा। विच ऑफ द फॉलोइंग, कौन सी कम्युनिटी जो है वो हेमिस फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं, आपको पता है लद्दाख वगैरह रीजन का तो बुद्धिस्ट आते हैं, option number A Buddhist correct answer हो जाएगा। आगे चलते हैं, जो ब्लीचिंग एजेंट जो डिसइंफेक्ट करने के ड्रिंकिंग वाटर को यूज़ किया जाता है वो कौन सा, क्लोरीन हेल्थ हाइजीन वाली वीडियो में आपको बताया था, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है यहाँ पर आपको वो बताना था। तो अगर इस क्वेश्चन की बात करें, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है, कश्मीरी लैंग्वेज को कोशुर कहा जाता है और ये इंक्लूडेड नहीं है एट्थ शेड्यूल में, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि करेक्टली, जो कि इनकरेक्टली मैच किया गया है, इसका आंसर आप मुझे बता दो, क्योंकि बेसिक सा क्वेश्चन है, बहुत बार हमने डिस्कस करो यहाँ पर, और थोड़े से क्वेश्चन कन्फ्यूजन से हैं यहाँ पे, कन्फ्यूजन से क्रिएशन से यहाँ पे क्रिएट कर, क्रिएट करेंगे तभी आपको मैं काम दे रहा हूँ ये वाला। इस क्वेश्चन की बात करें, ये आपको पूरे बहुत बार बताया था इसके बारे में कि कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स जो है साउंड की जो डिटरमाइन लाउडनेस, जो लाउडनेस वगैरह के बारे में इसके बारे में बताते हैं, तो एम्पलीट्यूड ऑप्शन नंबर सेकंड वाला जो है करेक्ट हो जाएगा। बॉम्बे टाइम्स की बात करें, जर्नल ऑफ कॉमर्स की बात करें, एटीन नाइन्टी एटीन थर्टी एट में फाउंड करा गया था, तो ये इस न्यूज़पेपर को आइडेंटिफाई करो वो कौन सा न्यूज़पेपर यहाँ पे उसकी हम बात कर रहे हैं, तो द टाइम्स ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं। इनकरेक्ट एलिमेंट सिंबल किसका इनकरेक्ट दिया गया, सोडियम का इनकरेक्ट दिया गया है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आइडेंटिफाई करने फिल्म्स को ऑस्कर में एंट्री मिलती है फॉरेन लैंग्वेज फिल्म कैटेगरी की, उसमें तो Gully Boy option number C correct हो जाएगा। विटामिन जो है सनलाइट से मिलते हैं, विटामिन डी करेक्ट हो जाएगा। Wild life sanctuary jammu Kashmir में बैम्बू प्लांटेशन के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट मानी जाती है, वो कौन सी यहाँ पर रहेगी, Jasrota wildlife sanctuary.
सिक्स्थ इंडियन क्रिकेटर ऑफिशियली आपको बताया था सचिन तेंदुलकर के बारे में, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। कौन सी फॉल्स स्टेटमेंट है बाहू फोर्ट को लेकर? यही है ना कि चेनाब नदी के किनारे में है, ऑप्शन नंबर सी फॉल्स स्टेटमेंट है, वो करेक्ट हो जाएगा। थीम क्या रखी गई थी? सिक्स्थ इंटरनेशनल योगा डे की बात करें, उसकी थीम क्या रखी गई थी? Yoga for health, yoga at home आपको करवाया भी था, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अब इसके बाद जो क्वेश्चन थे वो बेसिक लेवल के थे, थोड़ा सा घुमा के पूछे थे, बाकी से पहले थोड़े डिफिकल्ट भी थे, थोड़े ईजी भी थे, तो इतना भी डिफिकल्ट नहीं था जीए, बट हाँ कुछ पोर्शन तो डिफिकल्ट था, मतलब मैक्सिमम पोर्शन डिफिकल्ट ही था। During winter season north north east trade winds cause rainfall in which of the following regions of India में तमिलनाडु रीजन हो जाएगा। अब ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछने चाहिए थे आपको, जम्मू कश्मीर भी ज़्यादा फोकस करना चाहिए था, वो कुछ किया ही नहीं है, पता नहीं कहाँ कहाँ से क्वेश्चन उठा के पूछ लिए हुए हैं। Which among the following union territory is also the capital of two neighbouring states in India? कौन से दो कैपिटल, ऐसे दो जगह कैपिटल वगैरह चंडीगढ़ हो जाएगा correct answer. India achieved it best medal haul at the Asian Games 2018, कितने गोल्ड मेडल इंडिया जीते 2018 का पूछा जा रहा है यहाँ हिसाब से, तो 15 जीते थे, ऑप्शन नंबर भी करेक्ट हो जाएगा। डिस्ट्रिक्ट, ये तो इजी क्वेश्चन है, पे तो कुछ बच्चे देख के डर गए होंगे। नॉर्थ से आपको साउथ की तरफ आना था, करेक्ट पैटर्न क्या रहेगा? देखो गंदरबल, अनंतनाग, रामबन, जम्मू, ये हो सकता है। जम्मू ऊपर नॉर्थ में चल जाएगा, बाकी सारे साउथ में ऐसा तो हो नहीं सकता। जम्मू नॉर्थ में, गंदरबल को साउथ में हो नहीं सकता, जम्मू नॉर्थ में, रामबन को साउथ में ऐसा हो नहीं सकता। ऑप्शन नंबर यही लग रहा था, वही करेक्ट आंसर हो जाएगा। Pollen grains from the main anther to the stigma को क्या कहते हैं? फ्लावर्स के बारे में अगर पढ़ा हो तो पॉलिनेशन कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Which of the following classical dance form originated northern India से कौन सा है? कथक आया ना, ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। ओजोन गैस कहाँ पे मिलती है? स्ट्रेटोस्फीयर में मिलती है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ये यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया, identify the legislative act create political equality by vesting Indian जजेस वगैरह, इतना घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा हुआ यहाँ पे। इसका आंसर क्या हो जाएगा? लिबर्ट बिल। यहाँ पे पूछना चाहिए था कि लिबर्ट बिल जो है वो कौन लेकर आया था, ये लॉर्ड रिपन में से कौन सा बिल आया था, हम बोलते हैं कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। पूरा जो बिल था उसी को इंट्रोडक्शन दे दी, बिल की डेफिनेशन बता दी है और पूछा कि उस बिल का नाम बताओ तो लिबर्ट बिल हो जाएगा। ये लाया कौन था? लॉर्ड रिपन लाया था। जो क्वेश्चन पूछना चाहिए था वैसा पूछा नहीं है, बट क्वेश्चन की घुमा के स्टेटमेंट ऐसे बना के पूछ दी गई है यहाँ पर। अब जैसे जो केस वाले वो तो बच्चे डर गए होंगे पेपर देखे, भाई इनका ये हालत तो हमारे कैसा क्वेश्चन पूछेंगे। Which of the following teams won the FIFA World Cup 2018? अब 2018 के क्वेश्चन भाई ये current affairs होता है, अब बंदा बोलता है छः महीने पहले पढ़ लो, आठ महीने पहले पढ़ लो, साल पहले पढ़ लो, तुम तीन साल पहले भाग गए यहाँ पे, मतलब क्या तीन साल पहले का पेपर सेट किया होता क्या? Which of the following teams won the FIFA World Cup 2018? FIFA World Cup 2018 वाला जो है वो किसने जीता, यहाँ पे आपसे वो पूछा गया, तो फ्रांस ने जीता था, ऑप्शन नंबर भी करेक्ट हो जाएगा। वाटर पोल्यूशन वगैरह ऐसे कहा गया, कौन सा जो कंटेमिनेशन वाटर के कारण नहीं होता यहाँ पे, इनमें से वो आपसे पूछा गया था, ट्यूबरक्लोसिस, टीबी करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा फास्ट चल रहा हूँ, आगे चलते हैं। करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है? कावा की स्टेटमेंट दी है, गुस्टोबा जो भी है, नदरू की स्टेटमेंट दी हुई है, इसकी स्टेटमेंट भी सही है, इसकी स्टेटमेंट भी सही है, ये वाली गलत है। इसका मतलब इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, पहली दो सही, तीसरी वाली false, option number B correct हो जाएगा।
अजंता और एलोरा केव्स की बात करें, पेंटिंग्स ये अभी आपको क्वेश्चन करवाए हुए हैं, किससे जुड़ी हुई हैं आपको पूछा तो बुद्धिज्म से जुड़ी थी ना, बुद्धिस्ट, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बुद्ध जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 90 की बात करते हैं, यहाँ पे दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही, अगर आपने पढ़ा होगा दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी जो है सही हो जाएगा, दोनों स्टेटमेंट सही है, एक बार पढ़ भी लो आप। अब यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन कैसे पूछा हुआ है, any princely state under the direct और indirect control of the East India Company where the ruler did not have a legal male heir would be annexed by the company, this policy was devised by. Doctrine of lapse जो है उसको एक्सप्लेन किया वो पूरा का पूरा। डॉक्टर ऑफ डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की डेफिनेशन पूछी गई और पूछा गया कौन लेकर आया था। सिंपल पूछना चाहता भाई डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कौन लेकर आया था, हम बोलते डलहौजी लेकर आया था। पूरे स्टेटमेंट को घुमा के उसकी डेफिनेशन बताई, पूछा डेफिनेशन से बताओ भाई ये कौन लेकर आया था। जैसे पहले वाला क्वेश्चन था डेफिनेशन बताई थी, पूछा उस बिल का नाम क्या था, यहाँ पे डेफिनेशन दिया कौन वो चीज़ लेकर आया था वो आपसे पूछा गया। क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक सा है, जिसको इसके बारे में पता होगा कि भाई डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स क्या थी वो आराम से पढ़ लेगा। अब जो बंदा क्वेश्चन देख के डर जाएगा वो क्वेश्चन को स्किप करेगा, आगे निकल जाएगा, वो काम नहीं करना, क्वेश्चन पूरा पढ़ लिया करना। कावरती किसकी कैपिटल है यहाँ पे आपसे ये पूछा गया यहाँ पे, तो आपको स्टेट कैपिटल तो करवाया हो ना, लक्षद्वीप की कैपिटल है। इसका मतलब आपको एक काम यहाँ पर क्या करना है, सॉरी हाँ लक्षद्वीप की कैपिटल, ठीक है। एक काम आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे बड़ा काम ये करना है कि आपको स्टेट कैपिटल, आपने देखो कल भी स्टेट कैपिटल से क्वेश्चन आया था और आज की बात करें आज भी यहाँ पे स्टेट कैपिटल से क्वेश्चन आया। इसका मतलब अगर हम बात करते हैं स्टेट कैपिटल आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यूटी थोड़ी सी यूटीज हैं उनकी स्टेट कैपिटल भी याद कर लो और उसी के साथ साथ हमारे पास जो स्टेट हैं उनकी कैपिटल भी याद कर लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और फिर से रिपीट करो मैं यहाँ पे जो पेपर कल सॉल्व करवाया था और जो पेपर आज सॉल्व करवाया है वो सारा अच्छे से कर लो, क्योंकि पेपर आपके क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा कुछ ना कुछ पेपर यहाँ पर जो है वो रिपीट हो रहे हैं, चाहे मैथ की बात करो चाहे reasoning की बात करो, तो इस चीज़ का अपने ध्यान रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गिद्दा कहाँ का फोक डांस है, पंजाब का है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। कौन सी स्टेट जो मध्य प्रदेश से निकली थी, छत्तीसगढ़ निकली थी, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। मानस टाइगर रिजर्व कहाँ पे है, असम है। वो कहा था ना आना सैम तुझे रंग लगाना मना कर रहा था, तो असम में यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। इनकरेक्ट यहाँ पर कौन सा है, reference to passes found in Pir Panjal range, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है। हाजी पीर भी इनकरेक्ट है, खरदुंगला भी इनकरेक्ट है, मतलब फर्स्ट और सेकंड इसका मतलब ऐसा कहाँ पर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर सेकंड और third. Which of the following options is are incorrect with reference to passes found in the Pir Panjal. Pir Panjal देखो बनिहाल पास और पीर पंजाल में मिलता है ना, इसका मतलब ये इनकरेक्ट हो नहीं सकता, ये यहाँ पर भी आ रहा है, यहाँ पर भी आ रहा है, इसका मतलब फर्स्ट या फिर थर्ड की बात करें। एक सेकंड मुझे क्वेश्चन पढ़ दिया ध्यान से, तो यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा मैं खुद कंफ्यूज हो गया था। यहाँ पे कहा गया कि कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है पासिस को लेकर पीर पंजाल रेंज की, तो यहाँ पर देखो इनकरेक्ट कौन सी है, ये भी है, ये भी, इसका मतलब ये जो इनकरेक्ट है खरदुंगला वाली, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे देखने को मिलेगा, ये करेक्ट आपका आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे स्पोर्ट्स पर्सन कौन सा किससे जुड़ा हुआ है, यहाँ पे आपको सिंपली ये बताना था। अब यहाँ पे देखो थोड़ी सी नॉलेज होगी ना स्पोर्ट्स पर्सनैलिटीज़ के ऊपर आराम से बता सकते हो। इतना तो पता ना कि सानिया मिर्ज़ा की बात करें सानिया मिर्ज़ा कौन से स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई है? सानिया मिर्ज़ा की बात करें वो टेनिस से जुड़ी हुई है। सानिया मिर्ज़ा जो है वो टेनिस से जुड़ी है। ऑप्शन नंबर वन का आंसर डी होना चाहिए। ऐसा बी ऑप्शन में भी देखने को मिल रहा है, इसमें भी देखने को मिल रहा है। साइना नेहवाल की बात करें बैडमिंटन से जुड़ी हुई है। सेकंड का आपके पास ए होना चाहिए, सेकंड का ए यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है, यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। थर्ड से क्लियर हो जाएगा। पंकज आडवाणी की बात करें, पंकज आडवाणी किससे जुड़े हुए हैं? वो बिलियर्ड से जुड़े हुए थे। साक्षी मलिक बॉक्सिंग से जुड़ी हुई है, रेसलिंग से जुड़ी हुई है। तो यहाँ पे ऐसे कहाँ पे देखने को मिल रहा है? साक्षी मलिक फोर का सी ऑप्शन, फोर का सी ऑप्शन, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मतलब स्पोर्ट्स प्लेयर को उसकी स्पोर्ट्स से रिलेट करना था, यहाँ पे सिंपल ऐसे कहा गया था। Main block of Supreme Court of India किसने डिजाइन करती है? गणेश वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? ऑल लॉन्गिट्यूड्स और ग्रेट सर्कल ठीक है, ऑल लैटिट्यूड्स और ग्रेट सर्कल ये गलत है ना, ऑप्शन नंबर वन स्टेटमेंट गलत है, ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन की बात करें, which of the following monuments was build by Mughal emperor. हाँ, गुजरात में विक्ट्री के बाद कौन सा मॉन्यूमेंट बनाया गया था, इस तरह से पूछा गया, बुलंद दरवाजा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से आपका reasoning भी सॉल्व हुआ, इंग्लिश भी सॉल्व हुआ, जीके भी सॉल्व हुआ। अब हम चलते हैं मैथ की तरफ पाँच मिनट की रेस्ट के बाद। तो स्टार्ट करते हैं मैथ वाले सेक्शन को। हम यहाँ पर कहा गया अनिल किसी काम को करने में सिक्सटीन डेज़ का टाइम लगाता है, शशि की बात करें वो ट्वेंटी फोर डेज़ में काम खत्म करता है, अगर वो अल्टरनेट डेज़ में काम करते हैं सेम टू सेम ऐसा क्वेश्चन वो करवाया था वीडियो में। अनिल किसी काम को करने में कितना टाइम लगा रहा है? सिक्सटीन डेज़ लगा रहा है। अगर हम आगे बात करते हैं सुशील की बात करते हैं, शशि की बात करते हैं, वो ट्वेंटी फोर डेज़ का टाइम लगाता है। पहले हम टोटल वर्क निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? इसका एलसीएम निकालना पड़ेगा। हमें पता है एलसीएम फोर्टी एट हो जाएगा। जब एलसीएम फोर्टी एट आ गया इसका मतलब क्या है, अनिल जो है एक दिन में तीन यूनिट का काम करता होगा और शशि की बात करें वो एक दिन में दो यूनिट का काम करता होगा। इतना क्लियर हो गया। दोनों मिलकर अगर हम बात करेंगे पाँच यूनिट का काम करेंगे, बट यहाँ पे कहा गया वो अल्टरनेट डेज पे काम करते हैं। अगर हम बात करें दोनों मिलकर अगर काम करना स्टार्ट करेंगे तो फोर्टी एट बाई फाइव हमारे पास यहाँ पे इस तरह से आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा यहाँ पे सॉल्व करके, फोर्टी एट बाई फाइव करेंगे तो हम यहाँ पे five one five nine point five हमारे पास आ जाएगा इस तरह से, ठीक है। नाइन पॉइंट फाइव हमारे पास आंसर आ जाएगा। बट नाइन पॉइंट फाइव डेज ना दोनों मिलकर साथ काम करें तब हम बात करते हैं, बट यहाँ पे अल्टरनेट डेज पे काम करें ना, मतलब ये दोनों मिलकर ना इसका काम को डबल करना पड़ेगा। ऐसे क्या था, दोनों मिलकर एक दिन में काम करते इतना करते, बट यहाँ पर क्या है ये अल्टरनेट डेज पे काम कर रहे हैं ना, मतलब दो दिन लगा रहे हैं काम करने में, तो इसका मतलब इसको भी दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, ये नाइनटीन हमारे पास आंसर आ जाएगा। यहाँ पे एक सेकंड रुक जाओ, ये छोटी सी मिस्टेक कर रहा हूँ यहाँ पे, मिस्टेक क्या करूँ उनको दोबारा से रिपीट करवाता हूँ क्वेश्चन ये वाला कैसे करना था। यहाँ पर देखो ऐसे कहा गया हमारे पास, अनिल किसी काम को करने में सिक्सटीन डेज़ का टाइम लगाता है, शशि किसी काम को करने में ट्वेंटी फोर डेज़ का टाइम लगाता है। अगर टोटल वर्क निकालेंगे फोर्टी एट यूनिट का हमारे पास काम आ जाएगा। ये इसकी एक ही बात करें एक दिन में कितना काम करता होगा, तीन यूनिट का काम करता होगा। सुशील की बात करें एक दिन में दो यूनिट का काम करता होगा। ये क्लियर हो गया। अगर हम जैसे हम पहले निकालते हैं दोनों को मिलकर टोटल वर्क निकालेंगे, एक दिन में कितना काम करते होंगे, पाँच यूनिट करते होंगे, मैं ऐसे कर लिया। बट यहाँ पर ऐसा नहीं, यहाँ पर क्या कहा गया है कि यहाँ पे वो अल्टरनेट डेज पे काम करते हैं। अगर मैं फोर्टी एट डिवाइड बाई फाइव करना स्टार्ट कर दूँ, मैं ऐसे करना स्टार्ट कर दूँ, फाइव को नाइन से मल्टीप्लाई करूँगा फोर्टी फाइव, तीन यूनिट का काम अभी भी बच जाएगा। क्लियर हो गया। देखिए नौ दिनों तक तो इन्होंने अगर अल्टरनेट डेज पे काम कर रहे होंगे तो इस तरह से काम चल जाएगा, बट ये तब होता है ना नाइन डेज जब वो एक साथ काम कर रहे थे। वो एक साथ नहीं काम कर रहे, अल्टरनेट डेज पे काम कर रहे हैं। मतलब जो काम वो एक दिन में कर सकते हैं वो दो दिन में कर रहे होंगे, क्योंकि पहले एक दिन करेगा फिर बी दिन करेगा, दूसरे दिन बी करेगा। यानी कि जो काम नौ दिन में कर रहे थे वो अल्टरनेट डेज की वजह से ये काम अठारह दिनों में ख़त्म हो रहा होगा। ये क्लियर हो गया। अभी भी तीन यूनिट का काम बचा हुआ है, क्योंकि फाइव को अगर मैं नाइन से मल्टीप्लाई करूँगा फोर्टी फाइव, तीन रिमाइंडर भी बचा हुआ है। कहा गया है अगर वो अल्टरनेट डेज पे काम करते हैं और अनिल काम को स्टार्ट करते हैं, यानी कि अब नाइन डेज तो पूरा कंप्लीट काम कर लिया, अब जो आगे काम स्टार्ट करेगा पहले दिन किसका आएगा, अनिल का आएगा ना। अनिल एक दिन में तीन यूनिट का काम करता है, यानी कि अगले तीन यूनिट का काम कौन करेगा, वो अनिल काम करके तो काम सारा खत्म कर देगा। अठारह दिन तो पहले लग गए थे, ये एक दिन एक्स्ट्रा और अनिल ने लगाया, टोटल मतलब कितने दिन बच गए, उन्नीस दिन लग गए ना, तो नाइन्टी डेज में काम खत्म होगा। ऑप्शन नंबर है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीन आइडेंटिकल डिस्क हैं जिनकी एक साइड जो ब्लू कलर में पेंट करी गई है और दूसरी ग्रीन कलर में पेंट करी गई है। इन तीन डिस्क को टॉस करा जाता है, क्या प्रोबेबिलिटी है कि आपको मोर ब्लू फेसेस मिलेंगे ग्रीन ग्रीन फेसेस से। अब ये वही हो गया ना, कॉइन है, एक साइड हेड एक साइड टेल है, यहाँ पे हेड टेल की जगह कर दिया, डिस्क ले ली है, एक साइड ब्लू कलर पेंट कर दिया, एक साइड ग्रीन कलर पेंट कर दिया है। तीन के केस में अगर टू के दो केस होते तो हम क्या टोटल नंबर ऑफ केसेस कितने आते, टू की पावर टू करके फोर आ जाता। यहाँ पे तीन केस हैं, तीन बार टॉस कर रहे हैं, तीन बार तीन डिस्क हैं, टू की पावर थ्री टोटल केस कितने हो जाएंगे डिवाइड में, डिवाइड में तो एट आ जाएगा। अब हम हमारे फेवर में क्या है, टोटल नंबर ऑफ केसेस तो हमें समझ आ गया आठ बन जाएंगे, टू की पावर एन करते हैं ना, हमने आपको बताया था वीडियोज़ में। यहाँ पर क्या करना है आपको, गेटिंग मोर ब्लू फेसेस, आपको ज़्यादा ब्लू फेसेस चाहिए ग्रीन फेसेस के कंपैरिजन में। वो कैसे हो सकता है, हो सकता है कि तीनों के तीनों जो आपके पास डिस्क थी ना उस पर ऊपर की तरफ ब्लू आ गया हो, एक ये केस बन सकता है। और क्या केस बन सकता है, हो सकता है कि पहले दोनों में ब्लू बन गया हो और तीसरे में आपके पास ग्रीन बन गया हो, ऐसा भी हो सकता है। और क्या केस बन सकता है, हो सकता है कि पहले में ब्लू फिर ग्रीन फिर ब्लू, ऐसा भी तो बन सकता है। और क्या बन सकता है, पहले दोनों में ब्लू फिर ग्रीन, ऐसा भी तो बन सकता है। और कोई केस बनता है क्या यहाँ पे, और कोई केस बन रहा है यहाँ पर, देखो ब्लू हो गया, ये हो गया, ये हो गया, और कोई केस नहीं बन रहा है यहाँ पर, इसका मतलब यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, ठीक है, इस तरह से बन रहा है। और कोई केस बन रहा है आपके पास यहाँ पे ग्रीन ब्लू ब्लू करके, एक दो तीन चार, ठीक है, ब्लू ब्लू ग्रीन बन गया, ब्लू ग्रीन ब्लू बन गया, ब्लू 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 बन गया, ब्लू, ठीक है। अगर मैक्सिमम केस की बात करें, यहाँ पे फोर केस हमारे सामने बन रहे हैं यहाँ पे, तो फोर बाई एट की बात करेंगे वन बाई टू आपके पास आंसर आ जाएगा, वन बाई टू गेम पर है, ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इस तरह से भी आप इन क्वेश्चन को कर सकते थे। बाकी इसका एक तरीका और होता है करने वाला, वो फैक्टोरियल मेथड से जो आपको मैंने वीडियो में बताया था ना, उस फैक्टोरियल मेथड से भी कर सकते हो, बट वो थोड़ा सा डिफिकल्ट भी बन सकता है, तो उसको अवॉइड भी आप यहाँ पे कर सकते हो। बट यहाँ पे क्या और कोई तरीका बन रहा है, यहाँ पर एक बार फिर से वेरीफाई कर लेते हैं। एक हमारे पास बन गया ब्लू ब्लू ग्रीन वाला, ठीक है, ब्लू ग्रीन ब्लू वाला बन गया, ब्लू ब्लू ग्रीन वाला बन गया, और क्या हमारे पास बच रहा है, ये ब्लू ब्लू ग्रीन मैंने दो बार लिख दिया ना, इसको मिटा देते हैं। एक बार इस क्वेश्चन को फिर से सॉल्व करता हूँ मैं यहाँ पर। पहला केस हमारे पास क्या बन सकता है, डिवाइड में तो एट आएगा। पहला केस हमारे पास बन सकता है एक ब्लू, दूसरा भी ब्लू, तीसरा ग्रीन। क्लियर हो गया। ये व्हाइट बोर्ड में नहीं समझा पा रहा है, यहाँ पे छोटी सी स्क्रीन है, सही से क्लियर हो नहीं रहा है। और हमारे पास क्या बन सकता है, तीनों ब्लू भी हो सकते थे, ऐसे भी केस बन सकता है। और हमारे पास क्या बन सकता है, पहला ब्लू, दूसरा ग्रीन, तीसरा भी ब्लू, ये भी बन सकता है। और हमारे पास क्या बन सकता है जहाँ पे ग्रीन से तो ब्लू आ रहे हों, पहला ग्रीन, दूसरा ब्लू, ये भी ब्लू। क्या और कोई केस बन रहा है हमारे पास जहाँ पे दो ब्लू, मतलब एक ग्रीन, एक ग्रीन और दो ब्लू यहाँ पे बन रहे हो, और केस हमारे पास बन सकता है यहाँ पर blue blue green blue green blue, और कोई केस नहीं हमारे पास बन रहा है तो हाँ ठीक, तो फोर बाई एट आ रहा था, वन बाई टू कटने के बाद वन बाई टू आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। A circle is inscribed in equilateral triangle, एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है इस तरह से, उसके अंदर एक सर्कल को रखा, रखा गया है, ठीक है, इस तरह से एक सर्कल को रखा गया है। साइड्स कितनी है, ट्वेंटी सेंटीमीटर ये साइड है, ट्वेंटी सेंटीमीटर ये है, ट्वेंटी सेंटीमीटर ये साइड है। आपको सर्कल का एरिया निकालना था कि सर्कल का एरिया कितना हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं, एक तो ऐसी है कि आप यहाँ से डायगोनल बनाना स्टार्ट कर दो इस तरह से, ऐसे करके तो ठीक है, ये जनरल मेथड से बता रहा हूँ, ये आर हो जाएगा, ये भी आर हो जाएगा, ये भी आर हो जाएगा, मतलब आपने सर्कल को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया इस तरह से, ठीक है। जो पूरा ट्राइंगल है इक्विलेटरल ट्राइंगल, इसका जो एरिया हो जाएगा root three by four A का स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, पहले इस पोर्शन का एरिया निकालना है इस ट्राइंगल का, फिर इस ट्राइंगल का एरिया निकालना है और इस ट्राइंगल का एरिया निकालना है, तीनों ट्राइंगल का एरिया करके उसका सम कर देना है, दोनों को इक्वेट कर देना है, आपको यहाँ से वैल्यू मिल जाएगी आर की, तो आर मिल जाएगा तो पाई आर स्क्वायर करके आंसर निकाल सकते हो। दूसरा तरीका क्या है, ऐसे केसेस में डायरेक्ट फॉर्मूला भी आप लगा सकते हो, pi by twelve A square करके। पाई आपको पाई के टर्म में ही दिया हुआ, सबसे बड़ी बात यह है ट्वेल्व है, ए का स्क्वायर ट्वेंटी का स्क्वायर करना था, ऐसे करके सॉल्व करोगे ए आपको दिया ट्वेंटी सेंटीमीटर, बस सिंपली सॉल्व करना था, हंड्रेड पाई बाई थ्री आ जाएगा। जनरल मेथड से भी कर सकते हो, शॉर्टकट भी कर सकते हो, जैसा वो ठीक लगता है वैसे करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो hundred pi by three centimetre square answer आ जाएगा। पहले मेथड क्या बताया, ये था, इसके अंदर सर्कल कर दिया, डिवाइड कर दो इस तरह से, ये कर दिया, तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दो इस तरह से करके, ठीक है। पहले इस सर्कल का एरिया निकाल दो, फिर इसका एरिया निकालना है, इसका एरिया निकालना है, तीनों को इक्वेट करके इस बड़े ट्रायंगल के बराबर इक्वेट कर देना, उससे भी कर सकते हो, और जो सिंपल फार्मूला बताया है उसकी हेल्प से भी कर सकते हो। आगे चलते हैं, the probability of getting exactly four tails when six unbiased coins are tossed. Six unbiased coins मतलब फिर से कॉइन की बात करें, टोटल नंबर ऑफ रिजल्ट कितना जाएगा नीचे की तरफ, टू की पावर सिक्स मतलब सिक्सटी फोर, डिवाइड में सिक्सटी फोर आ जाएगा। ऊपर की तरफ क्या आएगा, चार टेल आपको चाहिए। अब यहाँ पे पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं, बहुत टाइम वेस्ट करने वाली बात है यहाँ पर। वैसे खुद से सोचो कि चार टेल छः बार कर रहे हो ना, छः फेस आपके सामने आ रहे हैं, चार बार टेल होना चाहिए। टोटल सिक्सटी फोर केस बन रहे हैं, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। अब क्या ऐसा हो सकता है कि सिक्सटी फोर में से थर्टी वन केस ही वो बन जाएंगे जहाँ पे सिर्फ चार बार टेल आ रहा है? ऐसा हो नहीं सकता ना कि चार बार टेल के थर्टी वन केस बन जाएंगे। बच गया ऑप्शन नंबर ए वाला, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी इसको भी आप कर सकते हो, अगर फैक्टोरियल मेथड आपको आता है सी वाला, उस मेथड से भी कर सकते हो, बट वो मेथड थोड़ा सा हो सकता है आपको, निकालना ना आता तो इसलिए मैं आपको सिंपल बता रहा हूँ कि ऑप्शन के हिसाब से कैसे एलिमिनेट करते हैं, कैसे आप डायरेक्टली भी इस क्वेश्चन को कर सकते थे।
आगे करते हैं, फोर ईयर्स एगो, चार साल पहले की बात करें, स्वप्ना की मदर जो तीन टाइम्स ओल्ड थी। इसको आप दो मेथड से कर सकते हो, एक सत्ताईस तारीख की वीडियो देख लेना, उसमें जैसे करवाया था ऐसा क्वेश्चन वैसे भी कर सकते हो। उसमें क्या करना था आपको, तीन साल पहले की बात करें, स्वप्ना की एज थ्री थी, एक्स थी, तो स्वप्ना की मदर की मदर की थ्री एक्स हो जाएगी। इस तरह से करके फिर थ्री एक्स प्लस टेन करके वो करके भी कल की तरह भी कर सकते थे। दूसरा कैसे, जैसे रेशियो प्रोपोर्शन की आपको वीडियोज़ में करवाया था वैसे भी कर सकते हो। चार साल पहले की बात करें तो स्वप्ना की मदर जो तीन टाइम्स बड़ी थी ना, अगर स्वप्ना है स्वप्ना की मदर होगी, अगर स्वप्ना जो है वो एक ही तो स्वप्ना की माँ तीन रेशो हो जाएगी। ये कब की बात है, चार साल पहले की बात कर रहे हैं। छः साल बाद क्या हो जाएगा, स्वप्ना की मदर डबल हो जाएगी ना, अगर स्वप्ना एक है तो उसकी मदर डबल हो जाएगी। इस तरह से कर सकते हो यहाँ पर। तो यहाँ पे अगर रेशो के मेथड की बात करें, कॉमन डिफरेंस तो यहाँ पर आने को देख को देखने को मिल नहीं रहा, तो यहाँ पे क्या करते थे हम, यहाँ पे ये टू करते थे, यहाँ पे वन करते थे, रेशो क्रिएट करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई करते थे। इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे वन आंसर आ जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे थ्री आंसर आ जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे टू आंसर आ जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे कहाँ गया टू से फोर आंसर आ जाएगा। अब गैप यहाँ पे भी वन आ रहा है, यहाँ पे भी वन आ रहा है, ये वन रेशो गैप आ किसके कारण रहा है, इस दस साल के कारण रहा है। एक रेशो जब दस के बराबर हो जाएगा, आपसे क्या पूछा यहाँ पर, स्वप्ना की मदर की प्रेजेंट एज क्या है, अगर एक रेशो दस के बराबर हो जाएगा, ये तीन रेशो जो है वो तीस के बराबर हो जाएगा। बट ये एज कौन सी है, चार साल पहले की ना, चार साल बाद एज क्या हो जाएगी, मतलब प्रेजेंट एज क्या हो जाएगी, thirty four, option number C correct हो जाएगा। नहीं समझ रहा कोई बात नहीं, रेशियो प्रोपोर्शन जो वीडियोज़ है ना उनमें बेसिक जो क्वेश्चन है वहाँ पे करवाए हो, वहाँ पे जाके वीडियोज़ देख सकते हो। बट दो तरीके से कर सकते हो, रेशियो मेथड से भी कर सकते हो, सिंपल वन इस टू थ्री की रेशो है चार साल पहले, छः साल बाद रेशो क्या हो जाएगी, यहाँ पे वन इस टू की हो जाएगी। बट कॉमन डिफरेंस आ नहीं रहा था, डिफरेंस बराबर करने के लिए हम येलो गैप निकालते हैं, येलो गैप निकालते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करके नई रेशो बना देते हैं, उसके में क्वेश्चन सॉल्व वगैरह करते हैं। वैसे अब यहाँ पे कर सकते थे। आगे चलते हैं, what is the question number कौन सा था, फाइव था ना, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं हम यहाँ पे। ये बड़ा बेसिक से क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, ए की इनकम जो सिक्सटी परसेंट ज़्यादा है बी से, ठीक है। अगर बी की इनकम सौ हो जाएगी, अगर बी की इनकम हंड्रेड हो जाती है तो ए की कितनी हो जाएगी, वन सिक्सटी हो जाएगी, साठ परसेंट ज़्यादा है ना। तो बाय हाउ मच परसेंट, ये भी आपको क्वेश्चन करवाए हुए हैं, by how much percent is B's income, B की इनकम कितनी कम है ऐसे, कितने परसेंट कम है, बी की इनकम सिक्सटी कम है ना, किसके रिस्पेक्ट पे, ए के रिस्पेक्ट पे बात कर रहे हैं, मल्टीपल पे हंड्रेड कर दो, इसको सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। सॉल्व करने पे यहाँ पे जो आंसर आपको देखने को मिलेगा वो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे thirty seven point five option number B correct answer हो जाएगा। पी जो है किसी काम करने में बारह दिन लगाता है, पी बारह दिन लगा रहा है। क्यू की बात करें, क्यू जो है सोलह दिन लगाता है। With the help of R, मतलब आर भी जब आ जाता है, पी क्यू तो पहले था ही था, जब आर भी यहाँ पर आ जाता है किसी काम को ख़त्म करने में कितना टाइम लगाते हैं वो, फोर डेज़ का टाइम लगाते हैं। तो बताओ, और कॉन्ट्रैक्ट प्राइस कितना है पूरे काम खत्म करने का, बारह सौ रुपये है, तो बताओ आर को इसमें से कितना मिलता होगा। अब ऑब्वियस सी बात है, हमें एलसीएम निकालना पड़ेगा, एलसीएम कितना जाएगा हमारे पास, एलसीएम फोर्टी एट आ जाएगा। इसका मतलब ये एक दिन में ये कितना काम करता होगा, चार यूनिट का, ये कितना काम करता होगा, तीन यूनिट का, ये कितना काम करता होगा, बारह यूनिट का। हम ऐसे करते थे, अगर हम पी का हमें पता है, क्यू का हमें पता है, सिर्फ आर का निकालना है, कैसे निकालेंगे, बारह में से सात माइनस कर दोगे पाँच आ जाएगा। आर का काम कितना हो गया, पाँच काम हो गया।
आर को कितना मिलेगा, पाँच यूनिट विद रिस्पेक्ट टू बारह तीन पंद्रह, सॉरी चार तीन सात सात पाँच बारह, तीनों की रेशो को ऐड करेंगे, पी क्यू आर की रेशो को ऐड करेंगे, मल्टीप्लाई बारह सौ उसको सॉल्व करना था तो सिंपली करोगे फाइव हंड्रेड आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया। ऐसे क्वेश्चन तो आपको बड़े बड़े वीडियो में करवाए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर एट की बात कर लेते हैं। The smallest number that leaves remainder, कल ऐसा क्वेश्चन आया हुआ था ना, पहले इनका एलसीएम निकाल दो, thirty five fifty six ninety one का एलसीएम निकालोगे थ्री सिक्स फोर जीरो आ जाएगा, उसमें जो भी रिमाइंडर बचे वो ऐड कर दो, थ्री सिक्स फोर सेवन आपको आंसर आ जाएगा। What percentage of sixty is twelve, sixty की कितनी परसेंटेज ट्वेल्व है, ट्वेल्व कितना परसेंट है सिक्सटी का, परसेंट पे करेंगे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ता है ना, इसको जब सॉल्व करोगे तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पे, ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर लो, टू को फाइव से मल्टीप्लाई करो, थ्री को वन से, थ्री को फोर से, फाइव को फोर से, ट्वेंटी मल्टीप्लाई करोगे, ऑप्शन नंबर से करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा फास्ट बोल रहा हूँ, वीडियो को स्लो कर सकते हो। Price of each apple is rupees ten and that of each mango is rupees fifteen. हर एक एप्पल का प्राइस दस रुपये है और मैंगो का प्राइस पंद्रह रुपये है। अगर बैग में चालीस एप्पल बीस मैंगो है तो बताओ अप्रोक्सीमेट एवरेज प्राइस पर फ्रूट कितना बढ़ेगा। देखो एक एप्पल की बात करें दस रुपये का प्राइस है, एप्पल कितने थे चालीस थे, ये हमने एप्पल का कर लिया। प्लस मैंगो की बात करें पंद्रह रुपये एक मैंगो का प्राइस है, टोटल मैंगो कितने बीस हैं। क्या पूछा है approximate average price पर fruit, average price पर फ्रूट, फ्रूट कितना टोटल मिला के चालीस एप्पल और बीस मैंगो, टोटल कितना हो गया <coughs> sorry sorry for the disturbance. यहाँ पर पूरा पर फ्रूट की बात है, टोटल फ्रूट यहाँ पर कितना देखने को मिलेगा, चालीस एप्पल बीस मैंगो सिक्सटी यहाँ पे फ्रूट देखने को मिलेगा। सिंपली इस इक्वेशन को सॉल्व करना था, सॉल्व करने के बाद इलेवन पॉइंट सेवन आपके पास आंसर आ जाना था, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। If the speed of Anil and Varun forty metre per second and forty kilometre per hour, Anil की स्पीड ये दी है, वरुण की स्पीड ये दी हुई है, एक फोर्टी किलोमीटर पर आवर है, इसको भी किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट कर देते कैसे करेंगे, फोर्टी को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे जब आपको बताया था कन्वर्ट करने के लिए मीटर पर सेकंड है किलोमीटर पर आवर में चेंज करना है, मल्टीप्लाई एटीन बाई फाइव कर लो, उससे क्या हो जाएगा अनिल की भी जो स्पीड है जो किलोमीटर पर आवर में आ जाएगी। ये कितना आया था कैलकुलेट करके वन फोर्टी फोर आता है, one forty four kilometre per hour Anil की हो जाएगी स्पीड, और वरुण की स्पीड आपको दी है फोर्टी किलोमीटर। ऐसे केस में आपको वीडियो में बताया था ना कि आपको क्या निकालना है यहाँ पे, रेशियो ऑफ टाइम निकालना है, टाइम का फॉर्मूला होता है distance per unit distance per unit speed. आपको डिस्टेंस पता नहीं है, डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करते थे, इन दोनों की स्पीड का एलसीएम ले लेते थे। तो जब एलसीएम लेगा तो डिस्टेंस हमारे पास कितना आ जाएगा वन फोर फोर जीरो, इस तरह से करके आंसर आ जाएगा। जब डिस्टेंस आ गया तो एक जगह अनिल की रेशियो लिख दो, एक जगह जो हमारे पास वरुण है उसकी रेशियो लिख दो। कैसे लिखेंगे, अनिल की रेशियो की जगह time distance upon speed. Anil का अगर बात करें डिस्टेंस कितना है दोनों केस में वन फोर फोर जीरो हो जाएगा, अनिल की स्पीड थी वन फोर्टी फोर, ये हो गया अनिल। वरुण की अगर हम बात करें, वरुण के केस में हो जाएगा डिस्टेंस पर स्पीड अभी भी है, डिस्टेंस सेम ही है वन फोर फोर जीरो, वरुण की सॉरी वरुण की स्पीड कितनी दी है फोर्टी किलोमीटर पर आवर, ये सिंपल दिया हुआ है। इसको सॉल्व करना था ये टेन आ जाएगा, और इसको जब सॉल्व करोगे ये थर्टी सिक्स आ जाएगा, टेन इंटू थर्टी सिक्स, इसको और सॉल्व करोगे फाइव इंटू एटीन आंसर आ जाएगा। ये आपका रेशियो कौन सा ऑप्शन नंबर बी में, बी ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा।
What is the distance travelled by the tip of the minute hand of a wall clock in two days if the length of minute hand is seven centimetre? अब देखो मिनट हैंड की बात करें उसकी लेंथ कितनी दी हुई है, मिनट हैंड है उसकी लेंथ कितनी दी है सेवन सेंटीमीटर। ये पूरा चक्कर चलाने में, पूरा चक्कर लगाने में मतलब एक घंटा अगर हम बात करें पूरा एक चक्कर लगाने में उसको कितना ट्रैवल करना पड़ेगा, क्या निकाल निकालना पड़ेगा उसके लिए टू पाई आर सरकमफ्रेंस आपको कैलकुलेट करना होगा। टू भी आपको पता है, पाई आपको पता है twenty two by seven, are आपको पता कितना दिया हुआ है सेवन सेंटीमीटर दिया हुआ है। इसे सरकमफ्रेंस निकाल दो, कैलकुलेट करोगे कितना आंसर आ जाएगा two into twenty two by seven into seven, seven seven cancel हो जाएगा फोर्टी फोर आ जाएगा। मतलब forty four centimetre minute and जो है वो एक घंटे में कितना मूव करता है, एक घंटे में जो है फोर्टी फोर सेंटीमीटर वो मूव करता होगा। आपको बताना था कि दो दिन में कितना वो मूव करेगी, दो दिन में कितने घंटे हो जाएंगे, अड़तालीस घंटे हो जाएंगे। एक घंटे में फोर्टी फोर सेंटीमीटर मूव कर रही है, अड़तालीस घंटे में कितना मूव करेगी, forty eight into forty four करोगे, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा two one one two, option number C correct answer हो जाएगा। दो सिलेंडर्स हैं, two cylinders of same volume, दो सिलेंडर की वॉल्यूम सेम है, एक सिलेंडर की वी वन हो जाएगी, एक सिलेंडर की वी टू, दोनों सेम है। रेडियस किस रेशियो में, थ्री टू वन की रेशियो में, ये क्या हो जाएगा pi R one square H one, ये क्या हो जाएगा pi R two square H two, ऐसे हो जाएगा। पाई और पाई तो कैंसिल हो जाएंगे, आर वन की आपको कितना दिया हुआ थ्री दिया हुआ ना, थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, nine into H one equals to R two one दिया वन का स्क्वायर वन आ जाएगा एच टू, यहाँ से H one upon H two calculate करोगे तो वन बाई नाइन आ जाएगा। Option number one by nine कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर सी पर करेक्ट हो जाएगा। Ages of A B and C are eight years ten month. अब यहाँ पे देखो एट टेन मंथ है ना, इसको पूरा ईयर मंथ में कैलकुलेट कर लेते हैं। आठ साल और दस महीने किसके बराबर हो जाएंगे, आठ साल में कितने महीने होते हैं, एट इंटू ट्वेल्व कर लो ना, कितना आ जाएगा नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। नाइन्टी सिक्स ये थे आठ साल के महीने और दस महीने और ऐड कर लो वन जीरो सिक्स आ जाएगा। इसी तरीके से इसको भी मंथ में कन्वर्ट कर लो, इसको भी मंथ में कन्वर्ट कर लो। एवरेज आपको निकालनी थी, एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, एवरेज को sum of observation divide by number of observation. Sum क्या है, ये वाले मंथ, ये वाले मंथ, ये वाले मंथ, इन तीनों का सम करोगे कितना आंसर आ जाएगा, मैंने किया हुआ है फोर फोर्टी वन सम आ जाएगा, पूरा मंथ में कैलकुलेट किया हुआ है। डिवाइड नंबर कितने, ए बी सी तीन नंबर है ना, जैसे एवरेज को कैलकुलेट करोगे तो कैलकुलेट करने पे आपके पास आंसर जो है ट्वेल्व पॉइंट थ्री यहाँ पर आ जाएगा, मतलब कि ट्वेल्व ईयर्स थ्री मंथ आपके पास आंसर आ जाएगा। इसको कैलकुलेट करने में जो आंसर आएगा आपके पास वो वन फोर्टी सेवन आएगा, बट वन फोर्टी सेवन क्या होगा, वो मंथ होंगे। आपको ईयर में ऑप्शन दिया गया ना तो ट्वेल्व से डिवाइड करना पड़ेगा, करने पे ट्वेल्व ईयर थ्री मंथ आपके पास ऑप्शन नंबर भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बहुत सिंपल है, ए टू बी दिया हुआ है, मतलब ए आपको दिया हुआ है फाइव, बी आपको दिया हुआ है सेवन, आपको five A plus seven B divide by three A plus four B, A की जगह फाइव सब्सिट्यूट करना था, बी की जगह सेवन सब्सिट्यूट करना था, ए की जगह फाइव, बी की जगह सेवन और सॉल्व करना था सिंपली इसको। इसको सॉल्व करने पे जो आंसर आता था वो seventy four by forty three, option number C पे करेक्ट आंसर आ रहा था। Sita and Geeta had certain number of chocolates with them. Sita और गीता की बात करें उनके कुछ चॉकलेट वगैरह थे, अगर गीता जो है पांच चॉकलेट सीता को देती है, जो रेशो है चॉकलेट की गीता और सीता की थ्री टू बन जाएगी। अगर सीता पांच चॉकलेट देती है तो रेशो ये बन जाएगी। इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया, बताओ कि how many chocolate Geeta had initially. अब यहाँ पे सिंपली कैसे कर सकते हो आप, ये मान के चलो कि सीता के पास जो चॉकलेट थे वो एक्स थे और गीता के पास जो चॉकलेट थे वो वाई थे। सीता के पास कितने चॉकलेट थे? एक्स, और गीता के पास कितने थे? वाई चॉकलेट थे। दो क्वेश्चन बना दो यहाँ पर, ठीक है, दो केस बना दो, केस वन और केस टू बना दो। पहले केस में क्या है, सीता के पास क्या है, if Geeta gives five chocolate, अगर गीता पाँच चॉकलेट देती है तो यहाँ पर अगर हम बात करें, गीता अगर पाँच चॉकलेट देती है, गीता अगर पाँच चॉकलेट देती है तो रेशो चॉकलेट ठीक है, गीता गिव्स फाइव चॉकलेट, अगर गीता पाँच चॉकलेट देती है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, और सीता के हमने एक्स माना था ना, तो सीता के पाँच चॉकलेट कम हो जाएंगे, गीता पाँच चॉकलेट एक्स्ट्रा दे रही है, जब गीता गीता को वाई माना हुआ है, जब गीता पाँच चॉकलेट देती है तब रेशो कितनी बन जाती है, थ्री बाई टू बन जाती है। सेकंड केस की बात करें, अब सीता पाँच चॉकलेट दे रही है ना, जब सीता पाँच चॉकलेट दे रही है तो एक्स प्लस फाइव सीता में पाँच चॉकलेट एक्स्ट्रा करेंगे तो वाई के माइनस कर देंगे, गीता के माइनस कर देंगे, तो रेशो कितनी बनती है, फोर इस टू वन रेशो बन जाती है। ये क्लियर हो गया। सीता ने जब दी थी रेशो ये बन गई थी, जब गीता ने दिए तो रेशो ये बन गई थी। अब यहाँ पर आगे क्या है, if Geeta gives five chocolate Sita, अगर गीता जो है वो पाँच चॉकलेट देती है तो रेशो क्या बन जाती है, थ्री इस टू बन जाती है, और सीता अगर देती है तो फोर इस टू वन बन जाती है। इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, इस इक्वेशन को भी सॉल्व करना है और इस इक्वेशन को भी सॉल्व करना है। दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके दो इक्वेशन बनेगी। जैसे एक इक्वेशन बनती है यहाँ पर x minus four y equals to minus twenty five, और इस तरह से दूसरी एप्लीकेशन इक्वेशन भी बनेगी आपके पास। दोनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे एक्स और वाई की वैल्यू आ जाएगी, जो वाई की वैल्यू होगी वह आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समझ रहे हो ना, दो केस बनाने, दो केस की हेल्प से आप आपसे क्वेश्चन को आराम से कर सकते थे। और दूसरा मेथड क्या करना था, करने का मेथड क्या था, सीता और गीता लिख दो, इनकी रेशो लिख दो। पहले केस में क्या थी, थ्री टू रेशो थी, दूसरे केस में क्या थी, फोर इस टू वन रेशो थी। इस तरह से भी कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे करने के बाद आप ऑप्शंस की हेल्प से भी इसको एलिमिनेट वगैरह कर सकते थे, वो थोड़ा सा डिफिकल्ट बन जाता है। ऐसे केसेस में एक्स वाई लेना ज़रूरी था और ये क्वेश्चन डिफिकल्ट लेवल का था। इसको जब मैं भी सॉल्व कर रहा था तो मुझे भी पाँच से दस मिनट लग गए थे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, तो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है ये क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन तो आपको बिल्कुल नहीं पूछे जाने चाहिए थे। आगे चलते सेवनटीन क्वेश्चन की बात करते हैं। बाकी सारे क्वेश्चन ईजी हैं, सिर्फ एक ये वाला क्वेश्चन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा था, बाकी सभी के सभी क्वेश्चन यहाँ पे आसान पूछे गए थे। एवरेज एज जो है दस स्टूडेंट्स के ग्रुप की वो ट्वेल्व ईयर्स है। एवरेज का फॉर्मूला पता क्या होता है, sum of observation divide number of observation. पहले केस की बात करें, दस स्टूडेंट्स की बात करें, कितनी एवरेज दी है, बारह ईयर्स, बारह ईयर्स एवरेज दी हुई है। सम आपको पता नहीं, स्टूडेंट्स कितने हैं, दस ग्रुप हैं। जैसे सम निकालो कितना आ जाएगा, एक सौ बीस आपके पास यहाँ पे सम आ जाएगा। ये क्लियर हो गया कोई पहला केस। दूसरे केस की बात करें, यहाँ पर क्या कहता है, five if five new student join them, अगर उनको पांच और स्टूडेंट यहाँ पे ज्वाइन कर जाते हैं, यानी कि पहले स्टूडेंट दस थे, फॉर्मूला ये से लगाएंगे, पहले दस थे, अब नंबर कितना हो जाएगा, अब नंबर जो पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। सम अभी भी नहीं पता है। एवरेज एक साल बढ़ जाती है, पहले एवरेज बारह थी, अब एवरेज तेरह हो जाएगी। फॉर्मूला में ये रिपीट के दो बार से, ठीक है। पहला केस ये आ गया, यहाँ से सम एक सौ बीस आ गया था। इस केस की बात करें सम कितना हो जाएगा, फिफ्टीन को थर्टीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इस केस में जो हमारे पास यहाँ पर सम आ जाएगा वो सम कैलकुलेट करना पड़ेगा, फिफ्टीन इंटू सेवनटीन यहाँ पर मल्टीप्लाई करना होगा। एक सेकंड रुक जाओ, तो यहाँ पे वन नाइन्टी फाइव आंसर आ जाएगा। इस केस में सम हमारा पास कितना हो जाएगा, वन नाइन्टी फाइव आ जाएगा, ठीक है। यानी कि सम का डिफरेंस कितना आ रहा है, पहले सम एक सौ बीस था, अब सम एक सौ पचानवे आ रहा है, यानी जो सेवेंटी फाइव का डिफरेंस आ रहा है, सेवेंटी फाइव का डिफरेंस क्यों आ रहा है, जो पांच लड़के एक्स्ट्रा आए थे ना उनके कारण आ रहा है, जो पांच लड़के नए आए थे उनके कारण ये जो डिफरेंस वगैरह आपको देखने को मिल रहा है ये मिल रहा था। तो इसका मतलब अगर हम बात करें एक बंदा किसके बराबर हो जाएगा, सेवेंटी फाइव बाई फिफ्टीन करोगे, ठीक है, तो सेवेंटी फाइव बाई फिफ्टीन का तो आंसर कितना हो जाएगा आपका, फिफ्टीन यहाँ पे आंसर आ जाएगा। फिफ्टीन ऑप्शन में है क्या यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया, आपको वही काम करना था, आपको एवरेज दोनों की निकाल दिया आपने, डिफरेंस जो है कितना डिफरेंस आ रहा था वो सेवेंटी फाइव का डिफरेंस आ रहा था, बट सेवेंटी फाइव का डिफरेंस आ क्यों रहा था, इन पांच स्टूडेंट्स के कारण आ रहा था ना, तो अगर पांच स्टूडेंट्स के कारण वो डिफरेंस आ रहा था तो फिर से वही है, एवरेज की बात करें क्या होता है, sum of observation divide by number of observation. Sum कितना आ रहा था, डिफरेंस सेवेंटी फाइव का आ रहा था, कितने बच्चों के, पांच बच्चों के कारण आ रहा था, इसको सॉल्व करोगे फिफ्टीन आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर जो फिफ्टीन जो है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Sum of the ages of father and son is sixty eight years. यहाँ पे क्या कहा गया है, फादर और सन की बात करें, ये क्वेश्चन कल भी करवाया था, वैसे क्वेश्चन दिया गया आपको। दो स्टेटमेंट बनेगी, एक एक्स प्लस वाई सिक्सटी एट हो जाएगा, फादर की एज ये मान लो, सन की एज ये मान लो। दूसरे केस में क्या, आठ साल के बाद फादर जो है थ्राइस हो जाता है, आठ साल के बाद ये क्या हो जाएगा, फादर एक्स प्लस एट हो जाएगा, सन जो है वाई प्लस एट हो जाएगा, रेशो क्या बन जाएगी, थ्राइस हो जाएगी, थ्री बाई वन बन जाएगी। इसको सॉल्व करोगे, एक इक्वेशन यहाँ से बनेगी, एक इक्वेशन यहाँ से बनेगी, सॉल्व करोगे बाई थर्टीन आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। जैसे कल करवाया था वैसे क्वेश्चन है। ए की प्रेजेंट एज जो है वो ट्वेंटी परसेंट है बी के। क्वेश्चन नंबर कौन सा कर रहे थे हम यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर हम यहाँ पे एटीन हो गया था। ए की जो प्रेजेंट एज है वो ट्वेंटी परसेंट है बी के एज के, मतलब ए अपॉन बी कितना हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या है, ट्वेंटी बाई हंड्रेड, इसको सॉल्व करेंगे one by five, A upon B हो गया one by five. A thirty years के बाद क्या हो जाएगा, ए, ए बाई बी किसके बराबर हो जाएगा, वन बाई टू के बराबर दिया हुआ ना। A's age will be one by two of B, मतलब ए बाई बी की रेशो क्या हो जाएगी, वन बाई टू हो जाएगी। अब याद रखिएगा वन बाई फाइव एक रेशो है, वन बाई टू रेशो है। अगर मैं बात करूँ पहले रेशो कितनी थी इनकी, वन इज टू फाइव थी ए और बी की बात करूँ, अब तीस सालों के बाद क्या हो जाएगा, रेशो क्या हो जाएगी, वन इज टू टू रेशो आ रही है। फिर से अगर हम देखेंगे डिफरेंस अलग आ रहा है, यहाँ पे गैप चार का आएगा, गैप एक का आएगा। नई इक्वेशन बनाएंगे, ये वन आ जाएगा, ये फाइव आ जाएगा, फोर आ जाएगा, यहाँ से एट आ जाएगा। अब डिफरेंस कितना है, तीन का डिफरेंस आ रहा है ना, ये तीन रेशो का डिफरेंस किसके कारण आ रहा है, तीन रेशो का डिफरेंस किसके कारण आ रहा है, इस तीस के कारण आ रहा है। इसका मतलब एक रेशो किसके बराबर हो जाएगी, दस के बराबर हो जाएगी। एक रेशो आपको समझ आएगा दस के बराबर है। आपसे क्या पूछा था, sum of the present age of A and B, इनकी प्रेजेंट एज का सम निकालना था। अब एक रेशो आपको पता लग गया ना, अब आपसे वो कुछ भी पूछ लो, आप आराम से निकाल सकते हो, बड़े मजे से कर सकते हो। ए रेशो की बात करें, the sum of the present age of A and B, A और बी की प्रेजेंट एज क्या है आपके सामने स्क्रीन में है, इन दोनों के सम को अपने ऐड कर देना, यहाँ पे सारी कहानी खत्म हो जाएगी। एक रेशो दस के बराबर है, जैसे अगर हम बात करेंगे एक रेशो दस के बराबर हो जाएगी, ये पाँच रेशो किसके बराबर हो जाएगी, पचास के बराबर हो जाएगी। दोनों की एज को ऐड करना, sum of age of A and B कितना हो जाएगा, एटी आपके पास आंसर आ जाएगा, option number C correct answer हो जाएगा यहाँ पे आपके पास। आगे चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Two unbiased dice are rolled, probability that sum on the top of is greater than ten, ठीक है। दो डाइस की बात करें, अब ऑब्वियस सी बात है, अब यहाँ पे केस कितने बन जाएंगे, आपको बताया था ना सिक्स की पावर करके करते थे हम, कैसे करते थे, सिक्स की पावर टू, सिक्स की पावर थ्री, दो ही डाइस है ना, डिवाइड में तो थर्टी सिक्स आ जाएगा, टोटल नंबर ऑफ केसेस आपके पास आ गए। क्या प्रोबेबिलिटी है जो सम होगा वो ग्रेटर देन टेन होगा। आपको वीडियो में शॉर्टकट बताया था ना कि टू और ट्वेल्व सम आने का एक ही चांस रहता है, थ्री और इलेवन सम आने का दो चांस रहते हैं, फोर और टेन आने के ए, यहाँ पे कैसे स्टार्ट करता था, एक दो तीन चांस हो जाएंगे, थ्री और नाइन सम आने के चार चांस हो जाएंगे। आपको क्या पूछा है कि जो सम वो टेन से ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन सम या फिर ये होना चाहिए या फिर ये होना चाहिए। आपके फेवर में कितने केस बन रहे हैं, दो और एक तीन ही केस बन रहे हैं, तो थ्री डिवाइड बाई थर्टी सिक्स आ जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे वन बाई ट्वेल्व आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर वन बाई ट्वेल्व कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। किसी भी तरह का डाउट अभी रहेगा आपको वीडियो में तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लेना। बाकी पेपर बड़ा ईजी था, मैथमेटिक्स का एक क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा लगा मुझे, अच्छे लेवल का लगा था वो वाला। Reasoning भी बड़ी ईजी थी, एक आध क्वेश्चन छोड़ दिया जाए तो वो भी बड़ी बेसिक सी Reasoning थी, इंग्लिश भी बड़ी बेसिक सी थी, जनरल लेवल थोड़ा ठीक ठाक लेवल का था। बाकी जिनका भी कल पेपर वगैरह है हमें पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लेना, अगर पढ़ना भी होगा तो current affairs में अगर देखना होगा तो वो जो जितने भी कप वगैरह हुए इंटरनेशनल लेवल के भी आपसे पूछे जाएंगे, उस पर टाइम वेस्ट करने के बजाय ये बेटर रहेगा कि आज वाली वीडियो अच्छे से एनालाइज कर लो, लास्ट वाली वीडियो एनालाइज कर लो, उसके बेसिस पे क्वेश्चन रहेंगे वो अच्छे से अटेम्प्ट कर लेना। किसी भी तरह का डाउट होगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछना। थैंक यू, जय हिंद।